नहीं मेरा नेचर ये थोड़ी एक ही में जाते ही लोगों के उपर कुछ लंचन लगाऊंगी और फिर उपर चड़ोंगी और जड़ा करोंगी कि नायरा ये गेम है अटेक का इसकी पैंड लूज क्यों है इसका वो क्यों लूज दे जाके मुद्दे बना के जड़े करने होंगे मुझे लगता है कि पहली जैसे में बाहर आई मुझे बहुत लोगों का प्यार दिखा जहां पर लोगों ने बोला कि आप लोगों ने मुझे से कॉन्वसेशन तो किया है लेकिन मेरी एक्चुल परस्णालिटी जो मैं रियल में हूँ वो भी आप लोगों ने देखा है यह थो विख अपनी ट्रिम अनुच्छ फरकि प्रीटös विटाल सट्थितजिश शुद्धं गया है लुग एफिज में लोगों ने ला अपना ऊमतर के लिए और मैं नॉमिनेशन से बच इसली नहीं पाई क्योंकि अलोडी मेरे सामने तीन स्टॉंग कंटेस्टन से थे जो स्टार्टिंग से उन्होंने उनको गेम का फॉर्माट पता था मुझे नहीं पता था I thought it's a personality contest and I did not know that मुझे देवां से एक अटैकिंग वे में रहना पड़ेग कि कनेक्ट नहीं हो पाए कि आपको देखा ही नहीं गया अगर मुझे पहले किसी ने ब्रीफिंग दिया होता कि नायरा यह गेम है अटैक का आपको जाके जबरदस्ती इसकी पैन लूज क्यों है इसका वो क्यों लूज दे जाके मुद्दे बना के जड़े करने होंगे तो मैं 100% सोचती कि ये मेरे लिए है की नहीं मुझे लगा था मुझे बार बार बताया गया था कि यह आपको बिग बॉस नहीं देखन है ताकि आप और गानिक ली करो जो आपको करना है और गानिक ली आप जब किसी नए जगह पे जाते हो आपको एक दो हफ्ता लगता ही है आपके आसपास के लोगों को समझने के लिए और आपकी वाइब समझने के लिए विच वेरी नाच्रल प्रोसेस तो मेरा वही हुआ तीसरे हफते में मैं सब कुछ समझी मैं स्टेबल फील करने लगे और मैं अपना गेम कहलने शुडू की थी पहले हफते में सल्मान खान ने आपके साथ पुरा विकिन का बार भी क्या था बॉर्निंग ज़िए आपको रगता कही ना कहीं आपने लेट कर दिया तीसरे वीक म मुझे मैं वही तो कह रही हूँ ना मैं गेम को समझी नहीं थी बिइंग ओपीनियेटेड डस नॉट मीन आपको स्क्रीम और मेरा कुछ एक डिसग्रीमेंट हुआ है आप चिलाओगी इंसान तब चिलाता है या फिर इंसान तब अपना वॉल्यूम हाई करता जब सामने वा जब लोगो को किचन के रूल्स बनाए या फिर बातरूं के रूल्स बनाए मैं इतनी डॉमिनेटिंग थी तो लोगों ने मुझे चालेंज क्यों नहीं किया क्यों किसने मुझे काउंटर नहीं किया क्यों किसने यह नहीं बताया कि मुझे कोई हख नहीं कुछ बोलने का बा अब बहार निकली में सेनियों इमोशनल साइट के इतने जल्दी नहीं ऐसे कैसे मैंने गीम अभी स्टाट किया था तो वॉट यूट यूज लगता है कि आज सी मैं डिसपॉइंट बहार आके इसली हुई क्योंकि क्लियरली लाइव में मेरा जितना ताम जाम था चीजे थी फन चीजे थी मेरी इंटरक्शन्स थे मेरे परस्नालिटी के बाकी जो चीजे थे वो क्लियरली दिख रहा था जो एपिसोड में नहीं डाला था और मुझे नहीं पता है कि वो एपिसोड में क्यों नहीं डाला था, मैं अज्यूम कर रही हूँ कि नहीं डाला था, क्योंकि मेरा कोई परसनल फाइट नहीं था किसी के साथ, अभी अगर किसी के साथ मेरा परसनल नहीं फाइट हुआ है, तो मैं जबरदस्ति जाकर फाइट न हुआ ही नहीं मेरे साथ किसी ना मुझे चालेंज के ना मैंने किसी को किया सब तो मेरी बात मान के वैटे थे सच में घर पे सी चाहत है संबेडी जो बहुत चिल्ड आउट रहती है घर में बहुत चिल्ड आउट रहती है और ग्रुप में बैटने के बावजूद भी वो बात तक नहीं करती है आप लाइब में उनको उब्ज़फ करना उसके कुछ चीजों के वज़े से फ़र एक्जांपल बैड वाला जो मुद्दा हुआ था वो उन्होंने आप अगर एपिसोड देखो कि उन्होंने एक बार भी अपने मुझे नहीं बोला कि मुझे स्नोरिंग चीकने की वज़े से बैड अंदर सोना नहीं है वो बोलने जा पर जब जब ज़ाडा तब उसने काउंटर दिया तो घर पर भी वो खुड से कभी अपना ओपीनियन नहीं देती है आज तक जितने भी ओपीनियों हुए है उन्होंने ओपीनियों नहीं दिया है वह गई भी तो लोगों उसको जाने बोला है कि आप बीच में मत पड़ो ए तुम घर के साथ महीं रहना चाहती हो कोई बात नहीं तुम्हें खाना रोक ने कहां किसी को नहीं है लेकिन एक कर्टसी होती कि तुम हमसे बात तो कर सकती थी कि आर्फिन भाई नायरा आप सब लोग मैं आपके साथ अंशन में नहीं बैठना चाहती मैं उस पॉइंट पर अपर डडी थी उसके उपर जो दिखाया नहीं गया था जू मैं नहीं एक तो सब बिखन रहा है थे delta ट एसक अעय तो सब बेकब अथा था नहीं है तोसे रहा है君से अशन मीत नहीं डिका हुआ था था ना मैं नहीं थे वा था कही दिखा हुए थाना ओम को तो तो मैं दो आपके बारे में बात होई लेकिन किसी ने मुझे नहीं बोला तो मैं उस चीज का क्या करूँ फिर आपने अच्छा प्यार टीम नहीं पता कि सबसे बेस्ट वियार कौन था और कौन होना चीज़ था मेरा उस टाइम पर आइड नो मुझे लगता है करन एंड चुंका हो सकता है हो सकता है क्यूंकि रियल तो रियल फायर मैंने किसी में भी नहीं देखा है सच कहूं तो सी इशा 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 वैस वरी इंटेलिजेंट गर्ल रजट जैसे बंदा जो लड़कियों के साथ जड़े साथ का रजग और रजा किसी में एक सोच मिलेगा तो जिस दिन रजग को शौक मिलेगा उसको शौक मिलेगा विभंक साथ लगा सब्स सा आप्सेत भी वा था जब वोटीं हो लुएं टी स्टेज पर लेकिन ईशा बीग लिए ने दो बाते नहीं की स्टेज पे आके उसके बारे में, राजट के बारे में. तो उसको वो disappointment लगा था, second situation, इन लोगों ने कुछ implied plan ये किया था कि मुस्कान को बचाना चाहिए eviction से, मैं एक बात complete कर रही हूँ, उस टाइम पे ये चल रहा था कि हमें मुस्कान को बचाना है eviction से, तो मुझे लगता है कि अपना पॉइंट को बचाना चाहता हूँ, वो फस गया था, और उसने अपना पॉइंट रखा और सारे घलवार ले उससे बात करना बंद कर दिये, तो मुझे लगता है कि रजट को भी एक पॉइंट के बाद पता चलेगा कि अपना ही गेम खेलना है कि फैलना है, मैरा रजट को आप टॉप वन ही रैंकिंग में कैसे देखती हो, मुझे लगता है रजट डिक्टेटर बंद करना है, 100% क्योंकि उसने खुद बोला है अपने मूँ से हम लोगों को कि उसे अगर कोई मिस्टेक करता है तो उसको पांच गंटे पूल में ख़डा करेगा, के लिए जाता, वो अपना पावर एक साइस करने के लिए एक खाना भी नहीं देगा, तो हमें और मुझे यह पता है जब यह वाला टास्क वा था जहां पे चुम, आरफीन और रजट की बीच में में रजट का गुड़ा अटाया था, मेरा डिजन बाद में यह भी था, कि तूम बहुत जादा इंपल्सिफ हो, एक टाइम गॉड एक लीवald इडर इंपल्सिव नहीं हो सकता, आप डिक्टेटर वाली कालेट्य लीकए नहीं हसे यह असक्या, 자기 husband, was Bal4 field who can work around the house very well. तो उस उस रीजन के वज़े से रज़त को ना एक थोड़ा सा टशन हो गया था मेरे साथ बट प्यार सा के बात करके नलिफाय करकी भी चला जाता था नाइडा कही न कहीं इसा और एलस की जो बॉंडिंग हमें दिखाई जा रही है और आप तो न का फ्रेंड जो उन दोनों को पर चाहेंगी तेखो इन का गैंग को तो मैं सिंडेला सिस्टर्स बुलाती थी पहले अब मुझे सच में पता चला कि चुगली चाचिया तो थी है यह हैं ही वो पूरा टाइम वो ही करती रहती है हैं हैंग सेट दाट मुझे उनके इस फ्रेंड्शिप से भी बहुत जादे इंस्पिरेशन मिलती है वो द्या वरी टाइट विती चादो भले वो लोग घर के लिए थोड़े वैसे टाइप के हैं सिंडेला सिस्टर्स जैसे ह हैं जो उसका भी उसके साथ रहके उसको भी बहुत जादा वो करते हैं बड़ा दे सेम टाइम आई रिली मुझे अंदर से बहुत इच्छा भी होती थी कि काश मेरा भी ऐसा बॉंड किसी के साथ था और अन फॉर्चुनेटली मेरा बॉंड अल्मुस्ट दो जन के साथ ऐसा मैं सामने से जब क्या हुआ था सारा जेल में बैटी थी बगगा भाई को बोल रही थी अच्छा शिल्पा और करनवीर के साथ उम्हारा रिलेशन कैसा है तो बगगा भाई बोले हाँ ठीक है अच्छ ठीक उनको छोड़ देते है ये नायरा और शेजादा का जो जोड़ी है बहुत स्ट्रॉंग जोड़ी बन रही है मुझे इन्नों को सबक सिखाना है फिर बगगा भाई ने बोला उसकी रिटर्न में कि मुझे एलिस और इन तीनों को भी सबक सिखाना है क्योंकि एलिस और इशा हमेशा बगगा जी के ऑपोजिट में जाती थी तो ये चीज़ श्रहजादा को अविनाश को एलिस और इशा को हम पांच को टागेट किया जा रहा है टॉचर करने के लिए श्रहजादा मुझे लेके भागा उनके पास हमने सारा पोल खोल दिया कि हमें टागेट किया जा रहे है ये दोनों जेलर्स जेल के दी बैठके तो तबी के तबी कि अविनाश करेंगे लेकिन एसा लाइंस जो पूरे घर वाले नहीं देखेंगे तो कि घर वाले देखेंगे तो हम सब की नजर में आ जाएंगे उनके और अलग अलग स्टाटिजी आनी शुरू हो जाएगी तो येस अलाइंस के डिस्केशन औरी हो चुकी थी हम एक दूस मुझे शिल्पा जी आउटराइट फेक लगती है बगगा जी हिडन है वो कन्विनियंस के इसाब से उतर चड़ाव उनका रहता है लेकिन शिल्पा जी वो बहुत ही विक्टम कार्ड प्ले करके बहुत सेफ खेल रही है एक तरफ विवेन और एक तरफ करन को रखके शीज आप प्ले करन का लीडर है तरफ करन को बहुत है है वह बहुत है है लादला माई घर का लादला है तो है वो गलर का लादला प्ले कर सकते हैं कैना सब्सक्राइब कर लिए अपने झाले के सारे के लिए उसने किया भी है उसके तॉप तु का पोजिशन भी मिला हुई है एक बहुती सेफें जोन में है तो शांती से कहल शकता हो दो जिए कुछ निया हैं टॉप एन पर लिए टॉप निया है अज बहुता ऑट अजय तोर विभिन आश और विविन के साथ देखा था लेकिन टॉप 5 में देखा जाए तो डेफिनिली करन वीर और अजदभी आते हैं एक लास कोश्चन है एक अप फ़ाय और रही है कि नाइरा अजा बहुत जल्ब आने बालाएगा इसमें कितने सच्छा ही आपको बताना चाहा है तुम जूते की बराबर नहीं हो तो वो उनका परसनल फिट्टूस जो है वो हो चुका है आई डोंट तो कमेंट क्योंकि बहुत ही नीच टाइप का जगड़ा मेरे लेवल का जगड़ा नहीं है तसरी नहीं है चीजी? जाइत करणने ये कि याञओकर्वन है लुक्या है ये मेरा जगड़ा नीए घर जगड़ा नी कर पस्ता हाशाह ओ अग्योग आपने तक किसका रिखा न गिंखाना मेले देखा थेक्यू थ्याख थेक्यू घटेख्यों किसका प।